नमस्कार दोस्तों, अभी की बड़ी खबर आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। हिमाचल प्रदेश में लगातार भारी बारिश से काफ़ी तबाही हो रही है और भारी बारिश के दौर के बीच कहीं भूस्खलन तो कहीं जान माल की हानि होने का दौर जारी है। इसी बीच चंबा जिला से बहुत बुरी खबर सामने आ रही है, जहां चंबा जिला के भटियात में उफनते नाले में आठ साल का एक बच्चा बह गया। करीब आधा किलोमीटर दूरी पर नाले में उसका शव मिला। वह मां के साथ गौशाला तक गया था और वापस आते हुए उसका पैर फिसला और वह नाले में जा गिरा और नाले में गिरने के बाद आठ साल का ये एक बच्चा जो है वो बह गया और करीब आधा किलोमीटर दूरी पर उसका शव प्राप्त हुआ। उधर मंडी के रिवालसर में एक गाड़ी मलबे में दब गई, इसमें सवार चार लोग मलबे के चपेट में आने से बाल बाल बचे हैं। तो लगातार इस तरह की घटनाएं हिमाचल प्रदेश में पेश आ रही है। लगातार प्रशासन भी जो है वो लोगों से अपील कर रहा है कि बारिश के दौर में जो है वो एहतियात बरतें, क्योंकि लगातार जो है वो तबाही हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश से देखने को मिल रही है। मिलते हैं अगली खबर में कुछ इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों के लिए लेकर। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।